हाई गाईज, कैसे हो आप सब, I hope आप सब अपने घरों पे ठीक हो और positive feel कर रहे हो, तो गाईज, आज हमारी reading का जो topic है वो है आपके partner की deep भामनाई, deep feelings, ठीक है current feeling होगी, deep feelings होगी आप contact में हो, नहीं हो male, female, married, unmarried कोई gender specific नहीं है, ठीक है आप सब भी देख सकते हो और guys ये मैं all science सब कुछ इसलिए आपको बताती हूँ ताकि आपको clarity मिल जाए आपको दिक्कत ना हो कि मतलब किन के लिए reading है किन के लिए नहीं है ठीक है इसलिए मैं आपको सारी proper चीज बता देती हूँ चार्टिंग भी ठीक है तो चलिए आप अप आपकी feelings भी देखोंगे ठीक है कि आपकी feelings क्या है लेकिन वह हम बात में देखेंगे पहले मैं आपकी feeling आपके पार्टनर की feelings पर जादा focus करो हूँ ठीक है पहला का रहा है conflict दूसरा है soul contact मैं आपको अच्छे से बताना है तब तक अब आप पार्टनर का नाम लीचिए और ध्यान कीचिए second chance time for action return release your past unconditional love अब मैं काल शपल करनू फिर मैं निकाल पीटिक है वेड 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 सारे काल पीटिक है अब नेक्स्ट का रहा है union जहां पर मुझे clarify की जरूरत पड़ी मैं clarify भी करूई हमें दो कार और चाहिए और मैं एक चीज़ के लिए thank you बोलती हूं कि जिन लोगोंने मुझे remedy बताई मेरे गले के लिए उनके लिए thank you so much major changes और एक और लेगते है कोई gender specific नहीं है और कोई science specific नहीं है चलिए देखिए सबसे अच्छी चीज में आप लोगों को एक चीज बताना चाहिए कि आपकी जो love relationship है उसमें काफी जादा major changes आने वाले हैं काफी जादा miracle होंगे miracle यह नहीं कि मतलब एक दिन में सब कुछ ठीक हो जाएगा miracle यह है कि आपका जो आप दोनों का न मुझे यहाँ एक soul contract लग रहे है चाहे आपको लड़ रहे हो जगड रहे हो आपके partner आपको block किया या आप लोगों की बात्चीत नहीं हो रही या कोई भी reason बने जो भी आप दोनों में circumstances बने है रीजन बने है जो भी problems आई है जिनकी वज़े से दूरी आप दोनों में बनी है तो आप लोग न एक 3D life में आप दूर हो जाते हो एक दूसरे से जैसे वो आप से दूर हो गए आप बात्चीत आपकी होनी बंद हो गए लेकिन आपका जो न एक divine की तरफ से एक soul contact है जिसकी वज़े से आप चाहते हो भी एक दूसरे से दूरी हो बते हो ठीक है क्योंकि आप लोग काफी जादा try करते हो आप भी आपके partner भी आगे बढ़ने का अपनी परानी चीज़ों को resolve करने का उनको release करने का और past को जाड़ा सोचते हो कि नहीं ज value नहीं जिसको मेरी रिष्टे की value नहीं तो आप इस रिष्टे से निकलना चाहते हो ठीक है लेकिन आपका soul contact होने के बापजुद आप निकल नहीं पार है क्योंकि divine ने आप दोनों को soul to soul एक दूसरे से जोड़ा हो है अगर मैं बोलूना कि आप अगर pen हो ना मैं example ही दे दे की बीना अधूरा है ठीक है और हाँ दोनों में मुझे एक चीज दिख रही है कि एक जब भी ऐसा कोई relationship निकल के आता है ना तो यहां पर एक चीज होती है एक इंसान practical दूसरा emotional एक इंसान दिल से सोचता है एक दिमाग से सोचता है एक इंसान ज्यादा जुकना पसंद करता है एक इंसान ज्यादा जुकाना पसंद करता है एक इंसान बहुत ज्यादा काम रहता है पड़ी सॉफ्ट रहता है हर चीज के लिए compromise करता है और एक इंसान जो होता है उनमें ego attitude भर भर के होता है जो soul to soul connection होती है क्यों क्योंकि वहां पे divine हमको एक वह प्यार करना सिखाता है जिसमें कोई बंदिशे ना हो कोई मतलब किसी चीज के से बंदा ना हो लालच ना हो greediness ना हो जिससे हम unconditional love भी बहुत सकते हैं ठीक है तो divine हमको वह चीजें सिखाता है क्योंकि मुझे पता है आप दोने में बहुत लडाई हुई है जगड़े हुए हैं काफी जादा आपके partner के दिमाग में अगर मैं बोलू निजी मैं आपका नहीं बोड़ी आपके partner का भी बोड़ी है ठीक है तो आपके partner यहां भी अगर मैं देखू तो आपके partner और आपके बीच काफी ज़्यादा लडाई चगड़े हुए हैं अच्छे से बात नहीं होती थी और मैं एक चीज बो मुझे न यहां से यह दिखाई दे रहा है कि आपने इस रिष्टे में बहुत जुके हों क्योंकि आपने last time तक इस रिष्टे को बचाने की कोशिश की है या अभी भी वही कर रहे हो अगर आप लोगों की बातचीत हो रही है तो अभी भी वही कर रहे हो लगे पड़े हो द आपको पता ही नहीं होता था जा पता ही नहीं होता है कि क्यों है क्या प्राव्रम है इस बंदे को क्या चाहिए क्या नहीं यह क्यों ऐसे करता है आपको कभी-कभी तो बिल्कुल इस चीज का मतलब पता ही नहीं चलता था और फिर आपके पार्टनर आपसे चीज़े बहुत hidden रखते थे, अपनी पूरी clarity नहीं देते थे या देते नहीं अभी भी ठीक है, वो इसलिए नहीं देते क्योंकि आपके, वहाँ पे देखे guys, दो reason हो सकते, first of all तो यह हो सकता है कि आपके partner को यह लगता था कि अगर वो आपसे सारी बाते बताएंगे तो आप cut हो जाओगे जिसकी वज़े से वो आपसे बाते नहीं करते थे, दूसरा reason एक और दिखाई देता है कि आपके partner को यह लगता है कि अगर आपको सारी चीजों का पता चल गया या उनकी कुछ भी जो भी उनकी hidden चीजे हैं अगर उनका कुछ भी भनक मी पड़ गई तो यह रिष्टा तूट सकता है तीक है यहाँ हो सकता है आपके रिष्टे का तूटने का कारणी यह हो अगर no-contact में हो तो आप क्योंकि union के कारणे मुझे बताया है कि आप दोनों का no-contact है आप दोनों में बातचीत नहीं हो रही यहां से most जादा जो मुझे लोग दिख रहे हैं वो वही लोग दिख रहे हैं जो बातचीत जिनकी नहीं हो रही लेकिन अब डिवाइन ने आपके पार्टनर को इस चीज़ का एहसास दिलाए उनको एसास होया आपके पार्टनर को एक लव का एक फीलिंग का उनको एक आपकी तरफ एक देखिए आपके पार्टनर को ना इस चीज़ का रिलाइजेशन मुझे लग रहा है कि उनको ये लगता है कि इस बंदा जा बंदी ने मेरे से बिना किसी लालच के प्यार किया इसने कभी मुझे से कुछ मांगा नहीं इसने कभी मुझे से कुछ डिमांड नहीं की कभी इसने मुझे ये नहीं बोला मुझे ये चाहिए हमेशा मेरी हेल्प किया और ये इनसान मेरे सामने भी मेरे साथ एक honest रही है और मेरे बाद भी honest रही है आपने अपनी loyalty का proof दिया है यहाँ पर जो दिखाई दे रहे हैं आपके partner को भी यह चीज़े दिखाई दे रही है लेकिन बताएंगे नहीं उनको दिखाई दे रही है कि यह बंदी मेरे सामने भी loyal रही है और मेरे पीट के पीछे भी loyal है यह उनको लेकिन जहाँ पे लोग ऐसे नहीं है चाहिए आपके partner चाहिए आप देखिए मैं यह नहीं बोलूँगी कि आपके partner को गलत बोलूँगी आप मेंसे भी कई लोग ऐसे हो सकते हैं जो एक इंसान के साथ रहते हुए किसी और से भी बातचीत कर रहे हो क्योंकि मुझे vibes आ रही है कि कई मेरे वीवर्स ऐसे हैं हाँ चाहिए आप ऐसे friend ही कर रहे हो किसी से बातचीत लेकिन मुझे जहाँ भी लग रहे है कि आप क्योंकि आप अपने past को release करना चाहते हो आप ठक चुके हो आप अपने past को release करके थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहते हो यह बुरी बात नहीं है मैंने बोड़ी की बुरी बात है तो यहां से मुझे वो दिखाई दे रहे है लेकिन आपके partner इस रिष्टे में second chance चाहते है वो इस रिष्टे में फिर से वही flavor लाना चाहते है वही एक प्यार वही सब कुछ दुबारा से start करना चाहते है क्यों? क्योंकि उन्होंने आपके साथ दूरी बनाके रहके देख लिया उनको यह लगा कि आपसे दूरी बनाके वो अपने लाई में आगे बढ़ सकते हैं क्योंकि यहाँ पर time for action का कारा है तो उनको आपके पार्टनर को यह था कि आपके साथ रह करना ना तो वो प्रॉपर आपको time दे पा रहे हैं ना अपने काम को जो भी उनकी अपनी problems है जिसकी वाज़े से आपके पार्टनर balance नहीं कर पा रहे थे और उन्होंने एक को चुल लिया लेकिन जैसे यह वो gap मुझे नजर आ रहा है तो वही gap ने उनको आपकी worth समझाई है क्योंकि हमेशा दूरी ही एहसास दिलाती है जब तक कोई भी चीज हमारे पास है हमको उनकी value नहीं होती लेकिन जैसी वो चीज हमसे दूर जाती है हमको value होने लगती है तो यहाँ भी मुझे clear दिख रहा है कि आपके partner काफी ज़्यादा आपकी value करते हुए दिखाई दे रहे हैं और वो आपसे second chance लेना चाते है वो अपने आपको prove करना चाते है आपके सामने अपने प्यार को अपने trust को अपनी loyalty को prove करना चाते है जिसकी वज़े से वो आपसे second chance मांग रहे है और time for action का कार यह बता रहा है कि आपके partner के दिमाग में यह है कि अब action नहीं लिया तो फिर मैं कभी नहीं कर पाऊंगा ठीक है और अगर आप ध्यान से देखिए तो time for action के निचे union है आपका union possible है पूरा पूरा आपका union होने वला है तो आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं union आपका पास आ चुक है क्योंकि आपके partner की आँखे खुल गई है चाहिए वो बंदा है या बंदी उनकी आँखे खुल चुकी है उनको पता लग चुक है पहले आपके partner किसी miracle के इंतिजार कर रहे थी कि कुछ ऐसा हो कि अपने आपी ठीक हो जाए divine पे surrender कर दिया था लेकिन जब आपके partner को लगा कि नहीं यासे हाथ से हाथ धाने पे कोई फाइदा नहीं उनको खुद action लेना पड़ेगा तो यहां मैं एक चीज़ अगर बोलू पता नहीं मुझे कितने लोग आप इन चीज़ों को मानोंगे के नहीं मानोंगे आपके partner आपके साथ एक वो प्यार फील करते है जो उनको लगता है कि मतलब उनके पास चाहिए हजारों आई हूँ आपसे पहले आपके बाद लेकिन जो आपने उनको फीलिंग और प्यार दिया ना उनको यह लगता कि कोई और नहीं दिय सकता अगर आपके partner किसी और की तारों बाते करते भी है ना पोस करो किसी से चैट कर रहे हैं किसी पे बात कर रहे हैं तो आपके partner उनको आपको ढूंडने लगते हैं आपने उनको ऐसी आदत दिये कि वो आपको ढूंडने लगते हैं कि इसमें शायद आप मिल जाओ लेकिन देखिए हर इंसान एक दूसरे हर इंसान की अलग personality है ठीक है और आपके partner को ये भी पता कि ये जो बंदी या बंदा है जो मुझे अच्छे से संभाल सकता है ये उनकी सोच है मेरी सोच नहीं है ठीक है नगे उनकी सोच है उनके दिल में आपके लिए बहुत hidden feelings भी बहुत है अगर मैं देखू ना उनके दिल में feelings आपके लिए नहीं है उनके दिल में hidden feelings भी बहुत है बहुत जाद है वो आपके लिए बहुत जादा protective है क्योंकि अगर अब महां देखूं जरहां पिस करते हैं यह आपको अंकंडिशनल प्यार उतना ही वह आपको देना चाहते हैं यूंकि अगर अप लिए अच्छी बात है मैं तो सोच रही हूं कि अच्छी बात है इस बंदा घूम आया अच्छा हुआ ताकि आपकी वैल्यू का पता तो तब ही चलता है जब हम यह देखिए अच्छी बात है आपके साथ लॉंग टर्म चलना चाते हैं और यहां भी मुझे यह लग रहा है आप दोनों में लॉंग डिस्टंस भी है और यहां से क्लियर दिख रहा है कि आपके पार्टन आपके साथ एक कंफ्लिक्ट खतम करके आपके साथ फिर से न्यू ब किया अपनी तरफ किसी को आने ने दिया यहां तक कि आपसे भी दूरी बनाए लेकिन अब आपके पार्टनर को यह लगता है कि आपके साथ उनका कोई रिष्टा तो है चाहे इस जनम का चाहे टेस्ट नहीं आपके साथ जोड़ी ही है जिसकी वज़े से आपके पार्टनर अब इनिशेट एकना एफर्ट लगाने का ट्राई करना चाहते तब ही सेकंड चांस आया कार जहां पे वह एफर्ट लगाना चाहते इस रिष्टे पे ठीक है वह मतलब एकलकर मैं बोलो ना कि चुप चाप बैढ़ना चाहते नहीं बिल्कुल भी नहीं इंजल प्लीज बता आपको डूंडते हैं क्यों डूंडते हैं क्योंकि जो आपने उनको दिया ना वो कोई और नहीं दे पा रहा है उन्होंने आपको छोड़के आगे बड़े अपनी लाइफ को मतलब पूरा देखा घूमें फिरे एनलाइज किया सब कुछ करके देख लिया ठीक है और उन्हो मुझे लगता था कि आपके साथ वो बंदे हुए हैं और वो मतलब अपनी लाइफ को इंजॉय नहीं कर पाई उन्होंने वो भी कर लेकिन वो इंजॉयमेंट भी उनको अच्छा नहीं लगा वहां पे भी हजारों के साथ भी उनको अकेला पन लगा और काईज मुझे जहां और दूसरा जो मुझे रीजन वो दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है न वो काफी जादा न लोगों की बाते सुनने वले बहुत कि लोग क्या बोलेंगे क्या है क्या नहीं है वो लोगों के भड़कावे में आकर मुझे जादा दिखाई दिया है यहां पे ठीक है न य चीज मुझे दिखाई दे रही है अगल नेक्स्ट कार देखते हैं टाइम को एक्शन पहले हैंग मैन की इनरजी थे में थे सरंडर कर चुके से इस रिष्टे को यहां पे कुछ भी एफट नहीं लगा रहे थे लेकिन अब इस हैंग मैन की इनरजी से रिकलकर एक्शन लेने टाइमा आके अब उनको पता चल गया है मैने आपको पहले रहा है कि उनको जे लग रहा कि जतना ताईम अगर mamy चुक्चा बैठा रहू गा तो ऐसे तो रिष्टा अगे भी बढ़ने वाला ऐसे तो कुछ नहीं होगा तो उनको यह लगा कि उनको ही इस रिष्ते को आगे के जाना पड़ेगा कुछ ने कुछ effort लगाना पड़ेगा ठीक है तो जिनकी वज़े से आपके पार्टनर अच्छा एक मैं चीज और बता हूँ आपको मैं बता रही थी ना कि काफी लोगों का influence है आपके पार्टनर को आपकी तरफ बहुत भड़काया जा रहा था कि ये उने बोलना वह सही था जो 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 बंदी मेरे साथ करती थी वह सही था उन चीजों को आपके पार्टनर ने डीफली एनलाइस किया जिसकी वज़े से उनको फिर ऐसास हुए आपके साथ देखिए मैंने अभी मैं यह नहीं बोला था लेकिन देखिए कार बता रहा है उन्होंने बहुत सोचा था कि आपके बिना वह बहुत अच्छे से अराम से रहेंगे घूमेंगे फिरेंगे अपनी लाइफ को इंजॉय करेंगे पैसा बैसा कमाएंगे सब कुछ करेंगे लेक जिनकी वज़े से आपके पार्टनर ने इस रिष्टे को फिर से वर्क करने का सोचा इंजर प्लीज बताएए हिटन फीलिक क्या है आपके साथ नई शुरुआत आपके साथ फिर से नई शुरुआत करने का सोचना चाहते हैं और एक बात बोलू कुछ ऐसी बाते भी होंगी जो आपके पार्टनर आपको बताएंगे कुछ ना कुछ ऐसी बाते जरूरूर होगी hidden क्योंकि आपके पार्टनर सचाई की नहीं पर अपना रिष्टा रखना चाहते हैं तो कुछ बाते हो सकते हैं आपके पार्टनर आपको बताएए अपने life की ठीक है release your past क्यों है marriage वो आ मुझे दो चीज़ों का involvement लग रहा था एक तो family का अब मुझे याद आया मैं वो बीच में बताना भूल गई एक तो family का involvement मुझे लग रहा था दूसरा उनके जो friend circle का बहुत जादा उनका influence था आपके पार्टनर लेकिन अब आपके पार्टनर अपने जो past को release करके छोड़क उनको बिल्कुल भूल के ठीक है आपके साथ एक नए शुरात करना चाहते हैं हो सकता है आपके पार्टनर आपको marriage का proposal भी दे या marriage का बोले या commitment दे या आपको एक मतलत सहानुपती दे कि हम आगे बढ़ते हैं इस रिष्टे को आगे तक लेके जाते हैं unconditional love क्यों है hidden feeling मैंने आपके पार्टनर के intuition बहुत तेज हो गई हैं आपके दूरी ने आपके पार्टनर के intuition पावर बहुत जादा तेज कर दिये बहुत जादा फास्ट कर दिये तो अब आपके पार्टनर एक बात बोलू यहां पे मुझे एक वाइप जारी इसकार से कि आप दूरी से आपके प से निकल जाओगे और आगे बढ़ चाओगे या हो सकता है आप अपनी राइब में आगे ग्रोव कर रहे हो जो वह आपको देख रहे हैं क्योंकि कुछ ना कुछ तो आपने ऐसा अलग किया है जिनकी वज़े या उनकी इंट्यूशन पावरी इतनी तेज हो चुकी है कि उन्ह उन्हें आपके साथ इंसाफ नहीं किया आपने उनको सब कुछ दिया सब कुछ जो एक लड़का या लड़की एक दुसरे को दे सकते हैं प्यार फीलिंग्स इमोशन अगर फाइनैंशली हैल्प सब कुछ आपने किया लेकिन आपके पार्टनर को यह लगा कि उन्होंने यहां से मुझे जीद कर लेकिन अब आपके पार्टनर ने उसी सबर को अपनी स्ट्रेंथ बना लिया और वो आपके साथ रियूनिन करने के लिए बिलकुर रड़ी हैं यहां से मुझे क्लियर क्लियर दिख रहा है ठीक है चलिए करन्ट फीलिंग देखते हैं आपके आपके तर बहुत जादा अट्रेक्शन फील करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं बहुत जादा अट्रेक्शन और कॉम्मिकेशन भी करना चाहते हैं अगर कॉम्मिकेशन नहीं हो रही तो आपके पार्टनर की कॉम्मिकेशन आ सकती हैं ओवर्थिंकिंग कर रहे हैं आपके साथ एक balance मना के चलते हुए दिखाई दे लिए, पहले आपके partner काफी ज़्यादा confused थे, आप दोनों को लेकर नहीं मतलब अपने रिष्टे को लेकर काफी ज़्यादा confused थे, लेकिन अब आपके partner इस confusion से निकलना चाहते हैं, ठीट है, इंचल प्लीज मुझे बताइए, क्या उनका action क्या होगा, मेरे वीवर्स का action बताईए, आपने आप देखिए, ये कार फ्लिप हो के आया है, आपके partner ने आपके साथ जो tower movement था ना, उसको खतम करके, एक नई शुरुआत आपके साथ करना चाहते हैं, यहां से clear दिख रहा है, Ace of Wands, निउ बिग्नि, आपके सा उनके लिए guidance क्या है, देखिए, अगर आपके partner आपकी तरफ आएं, तो आपने ज़्यादा गुसा या aggressive नहीं होना, बिल्कुली, कि पहले मुझे चोड़के गए, अब आप आ गए हो, और एक बात बोलूँ, यहां पर मुझे ये भी लग रहा है, कि मुझे कही लोगों के आपके पास options भी लग रहे हैं, आप लोगों के पास, मिरे वीवर्स, कि आपके पास options हैं, जिनके उपर आप काफी ज़्यादा focus करें, यह मुझे कल पर सो भी मैंने reading की थी, वहां से भी मुझे निकला था, कि आपना new person की entry, या तो आपकी life में हो रही है, या आपके पास offers ह guidance रहते हैं कि guidance care, देखिए आपको positive रहना है, आपको बिल्कुल भी negative नहीं होना, आपने positive रहना है, यहाँ पे आया है, remain positive, और दूसरा का लेखते है, the situation will improve, आपकी situation जो भी है, वो improve होने बादी, आपकी जो भी problems चल रही थी, जो भी और यहाँ पे bottom of the deck, no need to worry, आपको बिल् अगर आपको अच्छी लगी है, तो आपको अच्छी लगी है, तो आपको अच्छी लगी है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, आपको इस टॉपिक पर देखनी है, वो भी मुझे बताइगा, वैसे तो जादा मैं कुरंटली feeling पे बनाने लगी क्यों कि मुझे पता है, आप लोगों को जानना बहुत जरूरी होता है, काफी जादा, सब लोगों का यही मतमेन होता है कि हमारे partner की current feeling क्या है, जिसके ओपर मैं जादा focus करती हूँ, फिर भी आपके पास कोई और topics है, जिस पर आप देखना जाते हो, तो आप मुझे पता सक ठीक है, और वीडियो को जादा जादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, मिस्ते नेक्स रिल में, तब तक के लिए बाबाई